नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको इस ट्यूटोरियल में जो कर्सर कंट्रोल डिवाइसेस के बारे में जानकारी दूँगा। तो सबसे पहले जो mouse mouse cursor controlling तथा पॉइंटिंग डिवाइस है, अर्थात mouse के द्वारा कंप्यूटर स्क्रीन पर कंट्रोल को नियंत्रित किया जाता है तथा विशेष स्थान पर पॉइंट किया जा सकता है। mouse हथेली के आकार के समान छोटा सा बॉक्स होता है। इसकी ऊपरी सतह पर दो या तीन बटन बने होते हैं। वह निचली सतह पर एक छोटी सी बॉल लगी हुई होती है या लेजर लाइट होती है। जब mouse को समतल सतह पर घुमाया जाता है तो एक पॉइंटर मॉनिटर स्क्रीन पर घूमता है। हम mouse को जिस डायरेक्शन में घुमाते हैं, mouse पॉइंटर उसी डायरेक्शन में जाता है। तो mouse की ऊपरी सतह पर तीन बटन होते हैं, जिनमें से सामान्यतः कंप्यूटर को निर्देश देने के लिए बाएँ बटन का प्रयोग किया जाता है। मध्यम बटन का प्रयोग डॉक्यूमेंट को नीचे तथा ऊपर करके देखने के लिए तथा mouse के दाएँ बटन पर क्लिक करने पर कमांड सूची प्रदर्शित होती है, जिसमें से संबंधित कमांड को चुनकर कंप्यूटर को निर्देश दिया जा सकता है। mouse कई प्रकार के होते हैं, जैसे ऑप्टिकल है, जो आपके बॉल्स वाले हैं। तो mouse का अधिकतर प्रयोग ग्राफिकल कार्यों में किया जाता है। इसके द्वारा टेक्स्ट की एडिटिंग भी की जा सकती है तथा डॉक्यूमेंट में एक स्थान से दूसरे स्थान पे क्लिक करके आसानी से काम किया जा सकता है। इसके बाद जो अगला टॉपिक आता है अपना joystick. joystick भी कर्सर कंट्रोलिंग डिवाइस है। इसका प्रयोग मॉनिटर स्क्रीन पर कर्सर को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग सामान्यतः कंप्यूटर गेम खेलने के लिए किया जाता है। ये गेम खेलने में कीबोर्ड की एरो कुंजी के समान कार्य करता है। इसमें आधार पर एक स्टिक होती है जो आधार पर लगी हुई गेंद से जुड़ी हुई होती है।
इस जो स्टिक्स यानी जो छड़ी को चारों दिशाओं में घुमाया जा सकता है, जिस दिशा में इसको घुमाते हैं पॉइंटर उसी दिशा में मूव करता है। इसके बाद आता है trackball. trackball भी एक कर्सर कंट्रोलिंग तथा पॉइंटिंग उपकरण है तथा ये है लैपटॉप कंप्यूटर में प्रयोग किया जाने वाला mouse ही होता है। trackball में एक बॉल लगी हुई होती है, जो अंगुलियों के द्वारा बॉल को जिस दिशा में घुमाया जाता है, उसी दिशा में स्क्रीन पे पॉइंटर घूम जाता है। <clears throat> अगला आता है <clears throat> lighting pen. Light pen pointing device होती है, जिसका प्रयोग मेनू ऑप्शंस को चुनकर निर्देश देने तथा ड्राइंग सॉफ्टवेयर में ग्राफिक्स बनाने के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग lightsensitive स्क्रीन पर किया जाता है। जैसे ही पेन की टिप जो है स्क्रीन को छूती है तो इसका जो lightsensitive है उसके क्षेत्र को पहचानता है तथा उसके अनुरूप ही निर्देश कंप्यूटर के पास भेज दिए जाते हैं। lightpen का प्रयोग ईमेल लिखने व एसएमएस लिखने के लिए भी किया जा सकता है। इसके बाद अगला आता है आपका scanner. Scanner फोटोकॉपी मशीन के समान ही कार्य करता है। इसका प्रयोग किसी भी प्रकार की इमेज या हाथ से लिखे टेक्स्ट को डिजिटल फॉर्म में बदलकर कंप्यूटर में स्टोर करने के लिए किया जाता है। स्टोर की गई इमेज में एडिटिंग भी की जा सकती है तथा उसे आसानी से प्राप्त भी किया जा सकता है। scanner द्वारा इमेज को स्कैन करने के लिए फोटोकॉपी मशीन के समान लेजर टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाता है। स्कैन की जाने वाली सूचना किसी भी प्रकार की हो सकती है। scanner उस सूचना को शुद्धता के साथ स्कैन करके कंप्यूटर मेमोरी में स्टोर कर देता है। scanner दो प्रकार का होता है, पेज scanner तथा हैंड scanner. तो दोस्तों, इस प्रकार हमने कुछ जो इनपुट डिवाइसेस के बारे में अध्ययन किया है। आने वाले ट्यूटोरियल में मैं आपको इनके अलावा और भी इनपुट डिवाइसेस है उसके बारे में बताऊंगा। तो आप ये वीडियो प्लीज़ देखते रहे। अगर ये आपको वीडियो पसंद आता है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि सब लोगों की मदद हो। Thanks for watching.